Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एनबीए लीग का जो मैच होने वाला है Toronto Raptors versus Boston Celtics के बीच में। दोनों टीमों से यहाँ पर रिसेंटली मैच अपना लॉस के साथ आ रही, लेकिन इस टीम के बीच जो हेड टू हेड मैच हुआ इस सीजन में, वो मैच यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉइंट के मार्जिन से बोस्टन क्लिटर्स ने विन किया है। बाकी दोनों टीम में अगर कंपैरिजन करें तो बोस्टन क्लिटर्स थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग टीम है, लेकिन ये डिपेंडेंट करता है कि यहाँ पर कौन खेल रहा है और कौन नहीं खेल रहा है, क्योंकि यहाँ पर दोनों टीम की तरफ से इनके जो स्टार प्लेयर है उन पर बना हुआ है गेम टाइम डिसीजन। जब ये लाइनअप यहाँ पर आ जाएंगे तब यहाँ पर थोड़ा सा हम यहाँ पर क्लियरली बता सकते हैं कि कौन सी टीम यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है। उससे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर देना। फाइनल टीम और फाइनल अपडेट आपको मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। Telegram चैनल के लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर दोनों लिंक वर्क नहीं करती है तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स मिल जाएंगे आपको यहाँ से। बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates. सबसे बोस्टन की तरफ से, बोस्टन की तरफ से चैंडलर आज का मैच यहाँ पर खेल नहीं रहे, तो चैंडलर की जगह पर आपको गेब्रिक विलियमसन स्टार्ट करते हुए दिखेंगे। रिचर्डसन लास्ट मैच खेले नहीं थे इलनेस की वजह से, लेकिन आज का मैच यहाँ पर एक्टिवेट है और आज का मैच खेलेंगे और अच्छा खासा टाइम इनको इंक्रीज होगा। रीज़न है चैंडलर यहाँ पर बेंच से खेल नहीं रहे, यही रीज़न है कि यहाँ पर रिचर्डसन अच्छा खासा टाइम आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। स्मार्ट स्टार्ट करेंगे शूटिंग गार्ड से, स्मार्ट का टाइम भी यहाँ से इंक्रीज़ हो सकता है। ब्राउन जिन्होंने लास्ट मैच में स्टार्ट किया था, ये भी आपको अच्छा खासा टाइम खेलते हुए दिखेंगे। और टटुम इन पर है आज के मैच में गेम टाइम डिसीजन। हैमस्ट्रिंग की वजह से यहाँ पर थोड़ी सी इंजरी इशू है, हो सकता है ये टीम इनको आज का मैच में रेस्ट दे सकती है। बाकी फिलहाल कंफर्म नहीं, कंफर्म आया हो जाएगा लाइनअप आने के बाद। और ऑफर स्टार्ट करेंगे सेंटर से, ये इस टीम के यहाँ पर प्रोबेबल फाइव स्टार्टर हो सकते हैं, जहाँ पर ब्राउन जो कि यहाँ पर अच्छे खासे पिक हो सकते हैं अगर यहाँ पर टटुम नहीं खेले। सॉरी टटुम खेल रहे, ब्राउन पर है गेम टाइम डिसीजन। अगर वैसे ब्राउन नहीं खेले तो टटुम वैसे भी best S P P P के लिए बेस्ट चॉइस है, और अगर यहाँ पर ब्राउन खेलते हैं तो भी यहाँ पर best S P P P के लिए बेस्ट ऑप्शंस आपके पास टटुम का ऑप्शंस अवेलेबल है। तो ये प्लेयर इंपॉर्टेंट हो सकता है स्मॉल लीग के लिए। विलियमसन क्रेडिट और ऑप्शंस अवेलेबल है, स्मार्ट का टाइम इंक्रीज हो सकता है। और ऑफर अगर आपके पास क्रेडिट है तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज जीएल के लिए वैसे भी यहाँ पर आपके लिए बेस्ट पिक है। रिसेंटली मैचेस का होफर का परफॉर्मेंस एवरेज आता है, ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आता नहीं है। फोर पॉइंट फाइव रिबाउंड, एक असिस्ट और एक ब्लॉक इनके लास्ट मैच में आया था। ब्राउन के लिए लास्ट मैच काफ़ी बढ़िया रहा था, लेकिन आज के मैच में यहाँ पर जी टी डी बना हुआ है। स्मार्ट के लिए लास्ट मैच यहाँ पर ये प्लेयर बॉल हैंडलिंग का काम संभालता है। लास्ट मैच में एट असिस्ट, सेवन रिबाउंड और थर्टीन पॉइंट वन ब्लॉक और वन स्टील के साथ बेस्ट परफॉर्मेंस आया था। चार्डलर ने लास्ट मैच में स्टार्ट किया था, लेकिन ये खेल नहीं रहे और इनकी जगह पर लास्ट मैच में देख लेना गैब्रियल विलियमसन का टाइम कितना इंक्रीज़ हुआ था। और आज का मैच यहाँ पर वैसे भी चार्डलर खेल नहीं रहे तो चार्डलर की जगह पर ये आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे। लॉन्ग फोर का टाइम अच्छा खासा इंक्रीज़ होगा और रिचर्डसन जो कि इनके बेस्ट बेंच प्लेयर है, अगर इनकी बात करूँ तो हेड टू हेड मैचेस में वैसे भी रिचर्डसन का परफॉर्मेंस बेस्ट रहा था और जहाँ पर भी ये खेल रहे थे एज अ बेंच प्लेयर, तो यहाँ पर बेस्ट परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया था और वो आज का मैच एक्टिवेट होने वाले हैं, तो रिचर्डसन काफ़ी बेस्ट पिक आपके लिए हो सकते हैं। Tatum best S P P P choice के लिए रिकमेंडेड 24.12 रिबाउंड इनकी तरफ से लास्ट मैच में आए थे। वैसे भी अनप्रेडिक्टेबली यहाँ पर ये लास्ट मैच यहाँ पर ये टीम लॉस होकर आ रही थी, स्ट्रॉन्ग टीम लग रही थी, लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉइंट के मार्जिन से ये टीम यहाँ पर हारी है। बाकी अदर अदर प्लेयर की अगर यहाँ पर बात करूँ तो केंटर्स इनके पास अवेलेबल है, बेंच प्लेयर अच्छा खासा टाइम इनको रिसेंटली मैचेस में यहाँ से आ, मिला है। विलियमसन जो कि यहाँ पर रिसेंटली मैच आज बेंच प्लेयर खेल कर आ रहे हैं, वो आपको स्टार्ट करते हुए देखेंगे। पिचार को अच्छा खासा टाइम मिल सकता है और लॉन्ग फॉर को भी आप यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हो। केंटर्स को लास्ट मैच का परफॉर्मेंस, लॉन्ग फॉर का लास्ट मैच का परफॉर्मेंस, स्मिथ और पार्कर इनको अच्छा खासा टाइम मिला था। बाकी जो हेड टू हेड मैच रहा था यहाँ के लिए, यहाँ पर रिचर्डसन के लिए बेस्ट गया था, लॉन्ग फॉर्ड के लिए भी काफ़ी बढ़िया मैच रहा था। विलियमसन टाइम अच्छा खासा मिला था, लेकिन इतना बेस्ट परफॉर्मेंस आया नहीं था। लेकिन आज का मैच स्टार्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा लोग इनके साथ यहाँ से जा सकते हैं। स्मिथ के लिए भी टाइम मिला था, लेकिन परफॉर्मेंस उस लेवल का आया नहीं था। स्टार्टर की अगर बात करूँ तो ये तो यहाँ पर खेलने रहे, इनका best performance head to head matches में आए। अदर प्लेयर जो तो चॉर्डलर भी आपसे खेलने रहे, ये दोनों प्लेयर जो बेस्ट परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं हेड टू हेड मैचेस में, वो दोनों यहाँ पर खेलने रहे। बाकी टटुम का काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा था, तीनों सेक्शन से ऑलराउंडर परफॉर्मेंस आप इसे कह सकते हो। Twenty two point twelve rebound seven assist best S P की एस पी चॉइस के लिए रिकमेंडेड और स्मार्ट काफ़ी बढ़िया ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है। बॉल हैंडलिंग का काम संभाल लेंगे, ऑलमोस्ट हर मैचेस में फाइव प्लस असिस्ट देंगे और ला जो हेड टू हेड मैच भी बेस्ट रहा है, लास्ट मैच भी बेस्ट रहा है, तो यहाँ पर एक बेस्ट पिक आपके लिए यहाँ पर बनकर आएंगे। और होफर्ड के लिए head to head match performance देख सकते हो, क्रेडिट के हिसाब से मुझे लगता है फिर भी बिलो एवरेज यहाँ पर ये प्लेयर है, तो आप इनको मिस कर सकते हो। तो ये हुआ हेड टू हेड मैचेस का परफॉर्मेंस और जो यहाँ पर रिसेंटली मैचेस का परफॉर्मेंस है, दोनों से मैंने आपको यहाँ पर इंट्रोड्यूस करवा दिया। टोरंटो रैप्टर्स की तरफ से अगर बात करूँ तो वेनले स्टार्ट करेंगे, ट्रेंट इन पर एक game time decision, nobody last match खेलने रहे थे हिप इंजरी के चलते, प्रोबेबली आज का मैच यहाँ पर ही खेलेंगे। बर्नर स्टार्ट करेंगे फॉरवर्ड से और सेंटर से स्टार्ट करेंगे सियाकम, तो ये इस टीम के यहाँ पर प्रोबेबल फाइव स्टार्टर हो सकते हैं। अगर आज का मैच फिर से नोबडी खेले नहीं, जो कि लास्ट मैच खेले नहीं थे, तो उनके जगह पर आपको अचेवा स्टार्ट करते देखेंगे। वैसे यहाँ पर ट्रेंट पर भी गेम टाइम डिसीजन बना हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर मैं वीडियो के स्टार्टिंग में कह रहा था कि बहुत ज़्यादा प्लेयर है जिन पर गेम टाइम डिसीजन है, जब यहाँ पर कंफर्म लाइन आप आ जाएंगे तब यहाँ पर पता चलेगा कि कौन सी टीम यहाँ पर स्ट्रांग है। बाकी ट्रेंड के अगर ऑलरेडी यहाँ से बात कर रहा हूँ तो पर मैच यहाँ पर टू स्टील इनका एवरेज है और एनबीए में लीडिंग यहाँ पर स्टील टेकर है, तो यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन आपके लिए ट्रेंड का अवेलेबल है, जो कि रिसेंटली मैचेस में स्टील से बढ़िया परफॉर्मेंस देते। लास्ट मैच में भी अगर देखेंगे तो दो स्टील इनके तरफ से आए थे और उससे पहले जो मैचेस रहा था ट्रेंड के लिए हेड टू हेड मैचेस रहा था, यहाँ पर इनकी तरफ से आया था। आ, एक ब्लॉक स्टील का यहाँ पर जो सेक्शन है वो यहाँ से मेरे तरफ से यहाँ पर गलती से हायर हो गया, लेकिन इस मैच में भी मुझे लगता है एक दो स्टील इनके होंगे ही, क्योंकि हर मैचेस में यहाँ पर ये दो स्टील ऑलमोस्ट दे देते, तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शंस आपके लिए अवेलेबल है। डिफेंसिवली पॉइंट देते और फील्ड गोल से शॉट्स अटेम्प्ट कर दिए तो काफ़ी बढ़िया पॉइंट आपको देंगे। वैनलेट की अगर बात करो तो पीपी के लिए इनको प्रीफर कर सकते हो, लेकिन नोबडी के लिए तो नोबडी आपके पास सेकंड पीपी ऑप्शंस अवेलेबल रह जाएंगे। बर्नर को जीएल में का ट्राई करना और सिक्किम का हेड टू हेड मैचेस का परफॉर्मेंस टोटली फ्लॉप रहा था। तीस प्लेयर को मैं रिकमेंडेड करूंगा नहीं, आप इनके साथ थोड़ा सा रिस्क लेकर जा सकते हो। लास्ट मैच इवन इनका बेस्ट का है, लेकिन हेड टू हेड मैचेस में टोटली फ्लॉप परफॉर्मेंस इनका रहा है, तो हेड टू हेड मैचेस में इतना बेस्ट परफॉर्मेंस आया नहीं, तो थोड़ा सा आप इन पर रिस्क ले सकते हो। वैसे भी लास्ट मैच इनका बेस्ट क्यों गया है, क्योंकि यहाँ पर नोबडी खेल नहीं रहे थे। अगर नोबडी आज का मैच खेलेंगे तो ऑफेंसिव चार्ज हैंडलर यहाँ पर नोबडी और हैंडलर इनके दो यहाँ पर मेन प्लेयर है, और जिस मैच में यहाँ पर नोबडी खेलेंगे उस मैच में यहाँ पर इनके फील्ड गोल से जो शॉट्स अटेम्प्ट परसेंटेज है वो आपको कम होते हुए दिखेंगे। तो नोबडी खेल रहे खेलेंगे तो यहाँ पर सिक्किम को आप डिफ़ॉल्ट ड्रॉप कर कर चले जा सकते हो। बर्नर बर्नर की अगर बात करूँ तो 17.7 rebound, 4 assist, 1 block और 2 स्टील हमेशा से इस प्लेयर का परफॉर्मेंस बेस्ट रहता है। तो इसीलिए कहता हूँ यहाँ पर आप जीएल में एक टीम ऐसी ट्राई करना है जहाँ पर आप ये एसपी और पीपी हो। अचवा ने लास्ट मैच में स्टार्ट किया था, लेकिन नोबडी खेलेंगे तो ये खेलेंगे as a bench player. Trent के लिए भी काफ़ी बढ़िया लास्ट मैच रहा था। वैसे वन लेट फील्ड गोल से सबसे ज़्यादा शॉट्स अटेम्प्ट करते हैं, ऑफेंसिव चार्ज हैंडलर है, तो वैनलेट का आपके पास अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है। बेंच स्ट्रेंथ की अगर बात करूँ तो बंटन, मालेस्की, बाउचर और फ्लाइन ये कुछ इनके बेंच के प्लेयर है। बाकी इस टीम पे ज़्यादा बेंच प्लेयर मैं रिकमेंडेड करूँगा नहीं, जो स्टार्टर है वही यहाँ से इस टीम की तरफ से मेन है। आप यूज़ करना चाहते हो तो जो तीनों चारों यहाँ पर बेंच प्लेयर है, लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देख सकते हो आप, इनका परफॉर्मेंस जिसमें बेंटन और मैलेस्की को अच्छा खासा टाइम मिला था, लेकिन हेड टू हेड मैच में परफॉर्मेंस अगर देखेंगे तो मैलेस्की मुझे थोड़े से बेटर पिक लग रहे हैं, तो इनको ट्राई कर सकते हो। वैसे यहाँ पर बेंटन को टाइम अच्छा खासा मिला था, लेकिन परफॉर्मेंस उस लेवल का आया नहीं था, लेकिन फिर भी ब्लॉक से इन्होंने बढ़िया पॉइंट दिए थे। और वैसे भी इस मैच में टोटली ब्लॉक बेंच स्ट्रेंथ इनकी फ्लॉप रहती। हाँ, अचवा अगर यहाँ पर खेलते हैं as a bench player, nobody अगर खेलेंगे स्टार्टिंग लाइनअप में तो अचवा आपके लिए काफ़ी बढ़िया बेंच प्लेयर इस टीम की तरफ से हो सकते हैं, जो कि यहाँ पर डिफ़ॉल्ट अच्छा खासा टाइम आपको खेलते हुए दिखेंगे। बाकी अगर बात करूँगा DREAM11 TEAM तो वैनलेट हमारे लिए काफ़ी बढ़िया पिक यहाँ से बनकर आ रहा है, स्मार्ट एक इंपॉर्टेंट पिक है। ब्राउन थोड़ा सा यहाँ पर आज के मैच में वैसे भी गेम टाइम डिसीजन है, और टटोम आपके लिए बेस्ट इस पी पी चॉइस के लिए यहाँ पर रिकमेंडेड। सियाकिम के साथ बहुत ज़्यादा लोग जा रहे हैं, लेकिन नोबडी अगर खेलेगी तो मैं यहाँ पर नोबडी के साथ चला जाऊँगा। बर्नर काफ़ी बढ़िया ऑप्शन यहाँ से हमारे पास अवेलेबल है। अचोवा इनसे बेटर पिक अगर यहाँ से बोलो तो कोई आपको मिलेगा नहीं। हाँ, क्रेडिट और ऑप्शन आपके पास केंटर्स का अवेलेबल है, तो केंटर्स आपके लिए बढ़िया पिक हो सकते हैं। बचते यहाँ पर ten point five credit, ten point five credit में रिचर्डसन के साथ चला जाऊंगा और केंटर्स को यहाँ पर मैं ड्रॉप कर कर गेब्रियल विलियमसन जो कि यहाँ पर स्टार्ट करेंगे, इस कॉम्बिनेशन के साथ यहाँ पर मैं चला जाऊँगा। तो ये मेरी ऑलमोस्ट फाइनल DREAM11 TEAM हो सकती है अगर यहाँ पर नोबडी खेले। और उसी के साथ साथ यहाँ पर आज का मैच में अगर यहाँ पर नहीं खेलते ब्राउन तो ये मेरी ऑलमोस्ट फाइनल टीम हो सकती है। अगर यहाँ पर नोबडी नहीं खेलते तो नोबडी की जगह पर यहाँ पर मैं सियाकिम को यहाँ से पिक कर लूँगा। तो ये मेरी ऑलमोस्ट फाइनल DREAM11 TEAM हो सकती है। तो ये कुछ चेंजेस मेरे DREAM11 TEAM में हो सकते हैं। वैसे भी फाइनल टीम और फाइनल अपडेट तो वैसे मैं आपको दे दूंगा Telegram चैनल पर, क्योंकि बहुत सारे प्लेयर जो है तो इंजरी से रिलेटेड यहाँ पर आउट हो सकते हैं या फिर सभी के सभी प्लेयर यहाँ पर खेल सकते हैं।
तो फिलहाल कुछ भी कंफर्म बता नहीं सकता, एस पी पी के लिए कोई डाउट नहीं। यूनिवर्सल एस पी यहाँ पर टटोम होने वाले और यूनिवर्सल पी पी यहाँ पर होने वाले वैनलेट। लेकिन अगर यहाँ पर नोबडी खेलते तो नोबडी भी आपके पास काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है पीपी के लिए, तो दोनों में से किसी एक को आप पीपी ट्राई कर सकते हो। होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर। जीएल के लिए पीपी बर्नर को ट्राई कर सकते हो, नोबडी को ट्राई कर सकते हो और उसी के साथ साथ यहाँ पर वेंडर तो आपके पास अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है, थोड़ा सा रिस्क लेकर आप स्मार्ट को भी एज ए पीपी जीएल में ट्राई कर सकते हो।